गुड मॉर्नी स्टूडेंट पेटा जी आज सी करांगे दो रंग पुस्तक विचूं कविता पाग तेहादे कवी ने डाक्टर हरपा जन सिंग जी ते कविता लेए तेरे हुजूर मेरी हाज रीदी दास्ता पेटा पढ़ना स्टार्ट केंदे यां केंदे कि ओदू हाज साम पार जड़ी लेक को मरेही तो खून दी प्यासी नंगी तलवार नू वेह के मतलब प्यास उनू तरफ दी पही प्यास ना ठीक है ते ओदू मैं उस दरबार विच हाज सी उत्थे मजूज सी कंदे लेहरां दा सुल्क दा मेला जदू सुक्के स्रोबर वांग गुमसम जड़ा जमो में ञांग कीटी थे मेलेधी हल जल ही एक शुक्के सुरोवर् वांग सी कशी जड़ी गुमसम मतल होगी बुज गेई ते दूर तक केंदे दूर तीकर चुपदे बंजर विसे सान जिन्ना विच सवास वी उगदा नहीं पुरा कि देखे दूर तक सारे पास से जड़ा ही चो पचा पशाव गई तो उना दे विचे साहा दी वाज भी नहीं सी आ रही पर सांग लिखने आ बेटा देखे एह का भी टोटा दो रंग पुस्तक विच दर्ज डक्टर हर पजन सिंग दी लिखी होई कविता तेरे हजूर मेरी हाजरी दी दास्ता वी चुले आ गया है इस कविता विच कविने खाल सा पंत दी साजना करन समय गुरू गोबिन सिंग जी दे दर्बार विच अपनी हासो हीनी दास्ता नू पेश किता है आते अंत विच कविता नू वर्त मानना जोड देया इच्छा परगट किती है कि गुरू जी दी मांग अनसार आज वी ओह इंसान अपना सीस देनली अग्ये आन ते अपने सीस पेट कर कवी पूत काल विच गुरू दर्बार विच अपनी अनहोंद नू वर्त मान विच अपनी होंद नू बनाओं ले व्याकुल है कैन्द मतलव कि उस समय दी सारी पजीशन नू वर्त मान जड़ा ओधे विच लियाना चावंद है कवी कन्द है कि हे गुरू गौबन जी सिंग जी मैं उस समय तेरे दर्बार विच ही हा जैसी जदू तेरे हाथ विच फड़ी खून दी प्यासना तडफ रही जड़ी ही तडफ रही लाग रही सी कि तलवार खून तलवार जड़ी है खून दी प्यासना तडफ रही लग र पर या मेला एकदाम सुक्के सुरोवर वांग गुमसम हो गया होके बुझ गया लग रहा सी चारे पास से सनाटा शा गया सी दूर दूर तक चूप दे अजे है बंजर भी से होई दिखाई दे रहा सान कि उन्ना बंजरा वी चूप इसे दे साल आंदी भी आवाज नहीं आ रह दी लाट वांग निकल लया केंदे कि मैं उदू ताड दरबार वेच आजर ही जिदो तुह क्या ही कि जे कि सीस दे उ मतलत जिनने सीस देना ओ अगया सीस जिस दे पास हाजर करे ओदू बेशिस बंदे वांग वांग मेरी हाजरी सी केंदे कि ए शबद मिन्हों आग दी मैं बिना सीस दो तेड़ी हाजरी वेच तरे दरबार वेच बैठा अचेती लेहर वांग पड़क तरबक के उठी ते फिर डिंगी नदी दा लेहर वांग सोंगे केंदे ए दिनाल की केंदे कि मेरे जड़ी तरफ ही अचानक जड़ी ही मेरे सीस मंगल नहीं मेरी शाती वेच जान जड़ी ही नदी दे वेच उठन वाले अचानक लेहर वांग तरबक के उठी ते फिर एक दाम की हो गया एक दाम उत्री होई नदी वांग शान्त हो गया तो मैं अपने आप दे एक लिख अपनी हाज्री तो बिना ओदू कुछ भी नहीं सह अपने अपनुए समझेंगाँ है कि मैं एक लिख जरी है समान दी तरह मैं दूर्व घरी जरी मेरी मेरी यह तरह हुद होध विए में कोस्ट विच मजूद नहीं एक बिलकुल दे तरह है मैं अपनी थाथ बैठा सा विरिक्ष वांगू जिसनों मुड़ू किसी ने किसे दो चार हाथ शाड के सबूता वाड़ देता हुए मैं अपना बैठा होते इस तरह लाग रहा सी जिमें कोई विरिक्ष पावदा है वर डद रखते है तो उन्नों दो चार हाथ शाड के सबूता वाड़ देता हुए नेरी नंगी निकल दी हीन ता मेरे उपर मेरी अपनी वी शाँ कोई नहीं सी अर्थाथ के आंदा पाव है कि तेरे दरवार वीच मेरा अपना बजूद जीरो देबरा पर सी ते देवेट बेटा अहीं जड़ी है परसांग उपर करांगे उपर कोई तहीं कर लांगे ते वी आख्या केंदा है कि हे गुरुजी मैं उस समय तेरे दरवार वीच सी जदू खालसा पंत दी साजना समय तेरे मुहूं बोल दा एक टुकडा बल्दी होई लाट वांगू निकलिया सी ते तु कहा सी कि जिस दे कोल सी रहा मैंनू पेट कर देवे उस समय मेरी हाजरी एक बेसिस बंदे वांग दी सी जदू तुसी दरवार वीच सीस मंगया ता मेरी जान मेरी शाती वीच नदी वीच अचानक उठी एक लहर वांगू तरब के उठ गई ते फिर ओहो एक उतरी होई इस नदी वांगू सोंग गई अते उस वीच कोई भी हल चल नहीं हो रही सी केंदे ने कि मेरी हाज एक लकीर दी तरह सी ते मेरी स्तिती हाजरी तो वाद और मैं एक विडिक्षदी तरहां बैठा सी जिसनों किसे ने दो चार हाथ शाड के वर्ड दिता होवे मैं अगे केंदे के हून मेरे पल्ले हीनता तो बिना होर कुछ भी नहीं सी ते तेरे दरबार विच मैं आपने आपनों जीरो ही समझ रहा सी नेस्ट है केंदे ने ओधू हा किरन वांगु ठीक है मेरे विर्ला जो अंदर चाख दी सी मेरे अंदर जो एक सूर्ज जहा तुम बाल तर या केंदे कि ओधू मैं हाजर सी जिदु तेरी जड़ी तकनी ही ओ एक तेज रोशनी वांगु जड़ी किरन वांगु ही हाड देते पैई ते जड़ी मेरे अंदर मेरी अंतर दे जड़े विचार सीर ओनावन विचाक सकती ही तो मेरे अपने अंदर ग्यान दा को यह हो जे किरन पैदा किती यह हो जा सूरज नुबाल सड़या कि जड़ी मेनू सारी जड़ी है मतर दिखनला प्या ओ चानन चो मेरी होई व्याकुल सी मैं अपने आपनू कि जड़ी मेरे ग्यान हो गया ते जड़ी मेरे अंदर वे चीज़े दा सूरज दा गोला बाल देता है चानन हो गया ते मैं बड़ा व्याकुल हो गया तो मैं अपने अपनू पुश्या कि मेरे तार है मेरा तार है ओदे उते शेर रहा गया कि जड़ा कि सिर्फ खाया जा सक किसे दे वास्ते वर्तिया बिल्कुल भी नहीं जान्दा परसांग करांगे उपरोगे ते व्याख्या इस तरह कभी कहनदा है कि हे गुरुजी ओदू मैं तेरे दर बार विच ही सा जदू तुसी खाल सा पंत दी साजना ले नंगी तलवार लेके सीस दी मांग कीती सी तेरी त अंदर अपनी ग्यान दा सिख्या दा ग्यान एक सूरज बाल के रख्या सी जिस दे चानन विच मेरी अंतर आत्मा व्याकुल हो उठ दी सी अते ओहो मैंनू एक बे सीस बंदे वांग बैठा दे के अंदरों अंदर तडफ रही सी क्याना मतलब है कि तू क्यों हल चल नहीं कर दा जिदो कि गुरू जी सीस मंग दे पेने तु मेरी आत्मा केंदी ही क्यों कोई हल चल नहीं कर रहा उस समय मैं अपने आपनों पिश्रया सी कि मेरे ताड उत्ती मेरा सीस है कि नहीं जा एह सी सिर्दा गमांड है जो कि विखाया ता जा सकता है पर गुरू जी दी मंग उन आपने अपने लिग आंपने आपन वीक उस अपने आपनु चाश्या कि मैं आपने आपनों जान दा कि आपने आप आपा जनबिया मैं गुरू दर्बार वीक बैठाऊ ओया कोई और था कि या पुरुष्या जो करूद निकलीता सी पिंडे ते एक वाफर्ज आंग जोडके पर पड़े चानन पड़े बजार सब दे सामने अंग पुरिया नार दा बुच्चा साब तो उजागर हो गया फिर केंदा कि मैं ओ ओरत ते नहीं जड़ी के अपने पिंडे ते जड़ा ही एक वदू जया अंग लाके ते जोड के परे चानन वेच मतल़ जदू पूरी रोशन देन चड़े आएट परे बजार विच जिदू सब दे सामने जड़ा मेरा आंगे पड़ा गया ते नार दा जड़ा बुच्चा ही और तो जड़ा बुच्चे सारय और जड़ा ओजागर हो गया पेश हो गया किन्दे ची आपनी हि आजरी एक पाल लगदी सी ते परे में ले दी चुप बोज सी उपासदा केंदे कि एजेहा कंदिनाल मिन्हून आपनी जड़ी हाजरी एक बोज ज़या लगनलापी ते जड़ा मेरा परे बजार विच मजाक उड़या ओवी मिन्हून बोहत ही जड़ा है मेरे दर्दा कारण बनया ते बिटा पर सांगू परोकत लिखांगे कवी केंदा है कि हे गुरुजी जदू तुसी दर्बार विच नंगी तलवार लाके खासा दिस्तापना वास्ते सिरांदी मांग कर रहे सी ता उस समय मैं भी उस दर्बार विच सामिल होके चुप चाप बैठके अपने आपनू पुशर रहा है सी कि मैं अजनभी हा जा मैं जही ओर्त जो अपने पिंडे उपर उते एक वद्धू जया आंग जोड के करूनिक लिता सी पर परेचानन ते परेबजार विच सब दे सामने ओ आंग पूर के डिग पया ते उस इस्तरी दा बुच्चा सब दे सामने नंगा हो गया मतरो दी इस्तरी दे जड़ी पेत वाल सब दे सामने आगे जही हालत विच हुन तेरे दर बार विच अपनी मजूदगी एक बोज जया लग रही है आते आले दवाले परे मेले दी चुप मेरे मन उपर इस मखौल दा बोज पाई जा रही सी जिस कारण मेरी हालत बड़ी हासो ही नहीं बतलो मजाग वाली बन गई ठीक है पेटा इस तरह ही चार पार कर लेने पैर एक कवीता जड़ी एक कछ लेंथी है थे बैटा नाल नाल जब विच आखया पाग तो यह चंगी तरह कर लिए करो योईगकि एंड विच जड़ा ही सार कर ना ऊदे विच सारे विच आखया पाग जोड देना है ताजी İş सा तानु जा विशा वस्तु आने, ठीके बेटा, एनना नु त्या अन्ना कोड़ो, ते नास्ट वीडियोचे मिल देहां, टेक केर.